हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे PicCollage एप्लीकेशन के अंदर आप फ़ोटो कैसे ऐड कर सकते हैं और कैसे रिमूव कर सकते हैं। यही बात आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो आपको PicCollage App जो है ओपन करना है। हम जो है तीनों में सीखेंगे कि कैसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है सबसे पहले तो गेट्स के ऑप्शन पर टैप करते हैं और यहाँ पर हम जो है इमेज फटाफट से जो है ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है एक दो तीन चार, चार इमेज ऐड कर लिया। अभी अगर समझो आपको इमेज को जो है ना रिमूव करना है, हटाना है इसमें से, तो कैसे हटा सकते हैं। इमेज को रिमूव करने के लिए आपको सिंपली क्या करना होगा, उस इमेज के ऊपर एक बार लॉन्ग प्रेस करना होगा, ठीक है, दबा के रखना है उस इमेज के ऊपर जिसको आपको रिमूव करना है। तो समझो मुझे इस, मुझे इस इमेज को जो है रिमूव करना है, ठीक है। तो इस इमेज को रिमूव करने के लिए मैं क्या करूँगा, इस इमेज के ऊपर लॉन्ग प्रेस करूँगा। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा रिमूव का ऑप्शन, उसके ऊपर आपको टैप कर देना है। वहाँ पर जब आप टैप करोगे तो वो जो इमेज है रिमूव हो जाएगी। और इमेज ऐड करने के लिए आपको इसके ऊपर एक बार टैप कर देना है और फोटोज़ के ऑप्शन पर टैप करेंगे तो जो है आप इमेज ऐड कर पाओगे। बैक आते हैं, डिस्कार्ड पे टैप करते हैं और यहाँ पर बैक आते हैं। सिमिलरली फिर स्टाइल में टैप करते हैं और यहाँ पर अगर आपको इमेज ऐड करना है तो इसके ऊपर टैप करेंगे या फिर यहाँ पर फ़ोटोज़ के ऑप्शन पर टैप करेंगे। फ़ोटोज़ के ऑप्शन पर टैप करेंगे, इमेज ऐड करेंगे और यहाँ पर टिक पे टैप करेंगे तो इमेज ऐड हो जाएगी। फ़ोटो रिमूव करना है तो इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे और यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करेंगे। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको दिखेगा रिमूव का ऑप्शन, उस पर टैप करेंगे, फ़ोटो रिमूव हो जाएगा। टेम्पलेट में भी सिमिलर आपको इसी देखने मिलता है, जहाँ पर मेरा इंटरनेट कनेक्शन ऑफ है तो जो है वो नहीं दिख रहा। जहाँ पर किस तरीके से आप जो है फ़ोटो ऐड और रिमूव कर सकते हो मैंने आपको बता दिया। टेम्पलेट में भी ग्रिड के साथ सिमिलर आपको देखने मिलता है, ठीक है। तो टेक केयर, बाय बाय। आशा करते हैं आपको जो है इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी।